हेलो फ्रेंड्स, बेलकम टू स्टेडी कर, मैं हूँ आपका दोस्त अप्रभाकर, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे 14 सितंबर 2023 के गोश्ट इंपोर्टेंट करेंट अफ्यस के कोशन, तो आप इस पूरी लेक्चर को बहुत ध्यान से लास्त तक जूर देखीगा, आज का पहला और इंपोर्टेंट कोशन है, भारतिय बायुशेना को एयर बस के द्वारा कौन सा बिमान सौप गया है, आंसर हो जाएगा C-295, तो देखें दोस्तों, यूरोप की एक कंपनी है जिसका नाम है, एयर बस डिफेंस एंड इस्पेस, तो उसके द्वारा भारत क को पहला C-295, टैक्टिकल, मिलिटरी, एयर लिफ्ट प्लैन सौप दिया गया है, और यह जो प्लैन है, भारतिय बायुशेना में सामिल होगा, दोस्तों, जो हमारे देश के एयर चीप मारसल है, B.R. चौधरी, तो उन्होंने इस पैन में जाकर, सेविले सहर में इस प्लैन को रिसीप किया है, और यह जो प्लैन है, यह 15 सितंबर तक दिल्ली पहुँच जाएगा, और इसके अलाबाद जो दूसरा एयर क्राप्ट होगा, वो मई 2024 तक भारत आजाएगा, दोस्तों, अब सवाल आता है, कि भारत और स्पैन की यह जो कंपनी है, एयर बस, इसके बीच समझोता कब हुआ था इन बिमानों को लेकर के, तो सितंबर 2021 में यह समझोता हुआ था, कितने बिमान खरीदने बाला है भारत, तो 56 बिमान खरीदने बाला है, कौन से बिमान, C-295, दोस्तों, जो 56 एयर क्राप्ट होगे, या 56 बिमान होगे, उन में से 16 का निर्माण स्पै के द्वारा बनाया जाएगा, जो कि कहां बनाया जाएगे दोस्तों, गुजरात के बड़ो द्रा में, तो 2024 के मद्द तक C-295 बिमान यहां पर बनाना सुरू हो जाएगे, और पहला स्वदेशी C-295 बिमान, 2026 में बनकर तयार हो जाएगा, दोस्तों, अब हम एयर क्राप् लेंडिंग भी कर सकता है, दोस्तों, यह जो एयर क्राप्ट होगा, यह 320 मीटर की दूरी में ही टेक आफ कर सकता है, और लेंडिंग के लिए 670 मीटर की लंबाई काफी होती है, तो यह जो बिमान होगा, अपने साथ 7,050 किलोग्राम का पैलोड उठा सकता है, यानि बज़ दिसमलोग 8 एक मीटर की इसकी विंग स्पैन है, और इसमें क्रू कितने हो सकते हैं, तो दो क्रू हो सकते हैं, तो यह इसकी कुछ खासियत है, आप इस पूरी लेक्शर को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में आपसे कोशन पूछा जाएगा, जिसका आंसर कमेंट बॉक् बेल आइकोन भी दबालें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिपिकेशन मिल सकेगा, दोस्तो टेलीग्राम पर आप हमसे जड़ जाएगा, तो वहाँ पर आपको पीडियाप मिल जाएगा, आपको टेलीग्राम पर जाना है, इस्टडे कर ओफिसियल सर्च करना है, त तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, और चैनल को जॉइन करेंगी, तो आपको पीडियाप भी मिल जाएगा, इसके अलाबा आप हमारे एप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक इसका डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दिया गया है, अगर आपको लेक्शन पसंद आता है, तो आप इसे लाइक करें, सेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, अंगला कुश्चन है, उत्राखंड में बिद्या समिक्षा केंदर का उधगाटन कहां किया गया है, और ये उधगाटन किसने किया है, केंद्रिये सिक्षा मंतरी धरबेंद राज है, जिसमें बिद्या समिक्षा केंदर का उधगाटन किया गया है, और ये जो बिद्या समिक्षा केंदर होगा, यहां पर एक क्लिक में राज जी के सभी इश्कूलों का डाटा ओनलाइन प्राप्त किया जल सकता है, तो इसके लिए ये बिद्या समिक्षा केंदर बन में कुछ important current of us discuss करते हैं, तो उत्राखंड के Nanny Senni Hawaii Addee को DGCA के द्वारा अभी हाली में Aero Drum License प्राप्थ हुआ है, गोवा और उत्राखंड ने पर्टन को बढ़ाबा देने के लिए अभी हाली में एक सम्झोता किया है, उत्राखंड के रिसी केस में Youth 20 परामर्स कारक्रम सम्मेलन अभी हाली में संपन हुआ है, उत्राखंड के देव इस्तल में Aesia के सबसे बड़े 4 मीटर इंटरनेशनल Liquid Mirror Telescope को स्थापित किया गया है, तो ये कुछ current affairs से उत्राखंड से related, आप इन्हें note कर सकते हैं, चलिए दोस्तों उत्राखंड की वेसिक जानकारी डिस्कस करते हैं, तो उत्राखंड की स्थापना 9 नवंबर सन 2000 को हुई थी, राजधानी इसकी दहरादून है, पुसकर सींग, धामी बरतमार में Chief Minister है, राजपाल हैं, गुर्मी सींग, बिधान सभा की 70 सीटे हैं, राजे सभा की 3 सीटे हैं, और लोक्षवा की 5 सीटे हैं, तो ये बेसिक जानकारी है उत्राखंड से related, नेक्स्ट कोशन है, नैसकॉम के उपाध्यक्ष की रूप में किसे निव्ट किया गया है, आंसर है इसका सिंधू गंगाधरन को, तो अभी हाली में सिंधू गंगाधरन को The National Association of Software and Service Companies, यानि नैसकॉम का उपाध्यक्ष नॉमिनेट किया गया है, सिंधू गंगाधरन सैप लैप्स इंडिया में बरिष्ट उपाध्यक्ष और MD के रूप में काम कर रही हैं, इससे पहले दोस्तों नैसकॉम के चेर परसन के रूप में राजेस नामब्यार को नुक्ति किया गया था, बात करते हैं नैसकॉम की, तो नैसकॉम का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है, दोस्तों यह ऐसी कंपनियों का एक समू है, जो की स्थापना 1988 में की गई थी, इसके सदस से हैं 3000 से अधिक, यानि 3000 से अधिक कंपनिया इससे जुड़ी हुई है, इसके संस्थापक कौन है, नंदन नीले कड़ी और देबांग महता, मुख्याले कहां इसका, नोईडा और नई दिल्ली में, हाली में की गई कुछ मातपोंड न्यूक्तिया डिसकस करती है, तो डबलू की ब्राण्डमेस्टर कौन बनी है, अनुस्का सर्मा, दूर संचार विभाग के सचयो कौन बने है, नीरज मित्तल, कोटक महिंदरा बैंक के MD और CEO कौन बने है, ओदय कोटक, और FTII कोने के अध् ज्यादाओ, इसके अलाबा केरल के नए DGP कौन बने है, डाक्टर सेख दरवेश साहब, और चतिसगड़ के डिप्टी सीम कौन बने है, टीयस सिंग देव, और जैगवार लेंड रोवर की CEO कौन बने है, एड्रियन माडरेल, भारत पे के CTO कौन बने है, पंकज गोयल, रो के प्रमुक कौन बने है, रवी सिंगा, और लिथुआनिया में भारत के राजदूद कौन बने है, देवेश उत्तम, नेक्ट कोशन है कि इस देश में तूफान डैनियल के बाद आई बार से मरने वालों की संख्या लगबग 5000 तक पहुँच गई है, आंसर हो जाएगा लीविया वहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में बार आई है, जिसके कारण 5000 से अधिक लोगों की वहाँ पर मौत हो गई है, तो लीविया के पूर्वी हिस्से में भीशन बार में कम से कम 500 लोग मारे गए हैं, और 10,000 लोग लापता हो गए हैं, और करीब 20,000 लोग हो गए हैं, तो इस प्रकार की बार आई हुई है लीविया में, दोस्तो अब सवाल आता है कि ये बार क्यों आ गए इतनी अधिक मात्रा में, तो होता क्या है कि जो डैनियल तूफान है ये यहाँ पर आता है, और उसके कारण वहाँ पर दो प्रमुक बांध तूट जाते है यानि लीविया के जो दो प्रमुक बांध थे, वो तूट जाते हैं, जिसके कारण लीविया का एक सहर है डरना, उसमें अचानक बाढ़ आ जाती है और उसका लगभग 25% हिस्सा जो है वो नस्ट हो चुका है, अमेरका और मिस्र, जर्मनी, इरान, इटली, कतर और तुर्की के द्वारा यहां पर सहायता पहुचाई जा रही है, दोस्तो आप यह जो लीविया देख पा रहे हैं, इसका यह बाला जो हिस्सा है, यहां पर इस्ते थे डरना सहर, और यहां पर दो बांध बने हुए थे, जो यह तूट जाते हैं, जिसके कारण यहां पर बाढ़ आ जा आता है, यानि कि यहां पर पेट्रोलियम उत्पादन होता है, दोस्तो लीविया की बात करें, तो लीविया पर वहां की सरकार का नियंदरन बहुत ही कम है, क्योंकि अलग-अलग इलाकों में कभीलों के बीच जंग जारी है, और इस जंग के कारण सरकार बहुत कुछ कर नह पा रही है, और सरकार भी यहां पर इस तर नहीं बन पा रही है, दोस्तो 2011 में यहां का जो तानस आय था, गदा भी, वो मारा जाता है, इसके बाद इस तर सरकारें नहीं आ पा रहे हैं, जिसके कारण यहां पर डेबलम्मेंट भी नहीं हो पा रहा है, दोस्तो यहां पर अफ्रिकी संग जो है अभी हाली में G20 का स्थाई सदस बना है भारत तिमोर लेटसे में अपना दूताबास खोलने वाला है और बानु अतू के नए प्राइमिनिस्टर बने है सातो किलमेन जोर्जिया जो की अमेरिका का एक रज है अंगला कुशन है केरल राज में किस वायरेस को लेकर चार जिलों में अलर्ट जारी किया गया है आंसर हो जाएगा इसका निपाह बारस तो दोस्तो केरल के कोजी कोट में निपाह बारस से दो लोगों की मौत के बाद तीन और जिलों कन्नूर, बाइनाड और मलब पुरम में अलर्ट जारी किया गया है कोजी कोट में तो पहले से अलर्ट था तो इन चार जिलों में निपाह बारस को लेकर के अलर्ट जारी किया गया है 2018 की बात करें तो कोजी कोट और मलब पुरम में निपाह से 17 लोगों की मौत हो गई थी दोस्तो बात करते हैं निपाह बायरस की तो निपाह बायरस चमगादर और सुवर जैसे जानबरों से इंसानों में फैल सकता है इसके लक्षण क्या होते हैं तो सिरदर्द, उल्टी, सांस लेने में तकलीव और चक्कर ये इसके लक्षण होते हैं निपाह का पहला मामला 1998 में मलेसिया के सुंगई निपाह गाओं में मिला था इसलिए इसका नाम निपाह बायरस रखा गया है दोस्तो बात आई है केरल की तो इसकी स्थापना एक नॉबंबर 1956 को ही थी ये आप केरल की लोकिशन देख सकते हैं इसके पडोसी राज्यों में तमिल लाडू और करनाटक है नेक्स्ट कोशन है पाँच भी राष्टिये वीलचेयर रगबी चेंपियंसिप को किस ने जीता है तो महराष्ट ने जीता है महराष्ट ने करनाटक को हरा करके इस चेंपियंसिप को जीता है और दोस्तो यह जो चेंपियंसिप है ये 10 सितंबर से 11 सितंबर 2023 तक पुने के बाले बारी में आयुजित की गई है बिहार ने हर्याना को 23-9 से हरा करके तीसरा इस्थान हासिल किया था यानि पहरा इस्थान महराष्ट का दूसरा करनाटक का और तीसरा इस्थान बिहार का रहा है दोस्तो बात आई है इस्पोर्ट की तो इस्पोर्ट से रिलेटेट कुछ इंपोर्टेंट करेंट अफियस डिसकस करते हैं तो भारत के किरंड जॉर्ज ने अभी हाली में इंडोनेसिया बैडमेंटन मास्टर्स का खिताब जीता है विराट कोली वंडे में सबसे तेरा हजार रन बनाने वाली खिलाडी बने हैं कनाडा की डैनियल मैक गेही पहली ट्रांसजेंडर किर्केटर बनी है दोस्तो अभी हाली में डूरंड कप 2023 का जो फाइनल है ये किसने जीता है मोहन बागान ने जीता है फीफा ने सिलंका फुटवाल महासंग के प्रतिबंद को अभी हाली में हटा दिया है नेक्स्ट कुशन है यूएस न्यूज एंड वर्ल्ड रिपोर्ट के द्वारा जारी दुनिया के सर्वसेष देशों में भारत की रैंकिंग क्या है तो भारत की 30 रैंकिंग है तो इस रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग में एक पॉजिटिव बदलाव आया है तो 87 देशों की लिष्ट में भारत 30 स्थान पर पहुँच गया है जबकि 2022 में भारत की जो रैंक थी वो थी 31 दोस्तो स्वेडिया लेंड जो है वो US News and World Report की वार्सिक रैंकिंग में दुनिया का सर्वसेष्ट देश मना है अगर हम भारत और भारत के पडोसी देशों की बात करें तो चाइना की जो रैंक है वो है 20 इंडिया की 30 रैंकिंग है सिलंका की 54 भी रैंक है बांगलादेश की 89 भी रैंक है और म्यामार की 80 भी रैंक है दोस्तो 2023 के कुछ प्रमुक सूचकांक डिसकस करते हैं जैसे जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में भारत की रैंक 27 चुनावी लोकतंत सूचकांक 2023 में 108 वर्ल्ड हैपिनेस इंडेक्स 2023 में 126 अंतराश्ट्य बौधिक संपदा सूचकांक 2023 में 42 प्रष्टाचार धारना सूचकांक 2022 में 85 हैनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में 80 ग्लोबल फायर पाबर इंडेक्स 2023 में चौथी और बिमानन सुरक्षा रैंकिंग 2023 में भारत की पचपन रैंक है अंगला कुश्यन है रुद्र बीणा के प्रतिपादक कौन थे जिनका हाली में निधन हो गया है आंसर हो जाएगा अली जकी हैदर तो दोस्तों अली जकी हैदर जो थे वो रुद्र बीणा के प्रतिपादक थे तो उनका भी हाली में निधन हो गया है तो प्रसिद रुद्र बीणा प्रतिपादक उस्ताद अली जकी हैदर का नई दिल्ली में निधन हो गया है अली जकी हैदर दुपद के जैपोर बीनकर घराने की खंडरबानी सैली के अंतिम प्रतिपादक थे। अब बात आती है कि ये रुद्र बीड़ा क्या है। तो दोस्तो आप ये जो देख सकते हैं इस प्रकार की जो बीड़ा होती है उसे रुद्र बीड़ा कहाज आता है। और इसके प्रतिपादक कौन थे उस्ताद अली जगी हैदर। दोस्तो हाली में हुए कुछ प्रमुक निधन डिसकस करते हैं। तो हिंदोस्तानी गाईका मालिनी रजुरकर का निधन हुआ है। कार्टूनेस्ट अजीत निननन का निधन हुआ है। स्पीजी की निधिशक अरुण कुमार सिनहा का भी अभी हाली में निधन हुआ है। विज्ञानिक एन वलार मती का निधन हुआ है। जिंबाम्बे के क्रिकेट के पूर्व कप्तान हीत इस्ट्रीक का निधन हुआ है। तमिल अभिनेता आर एस सिबाजी का निधन हुआ है और भारतिय अंग्रेजी कभी जयनत महापात्रा का भी अभी हाली में निधन हुआ है नेक्ट कुशन है गोपाल बागले किस देश में भारत के हाई कमिशनर मने हैं? आंसर हुजाएगा ऑस्टेलिया तो दोस्तो बिदेश मंत्राले ने गोपाल बागले को उस्टेलिया में भारत का अगला हाई कमिशनर निक्त किया है बागले की बात करें तो वो 1992 बैच के IFS ओफिसर हैं बर्तमान में सिलंका में भारत के हाई कमिशनर के रूप में काम कर रहे थे बागले पाकिस्तान में भारत के उप उच्चायुक्त की रूप में भी काम कर चुके हैं दोस्तो अब हम कुछ भारतिय राजदूत और हाई कमिशनर डिसकस करते हैं तो नामांग्या खंपा सोमालिया में भारत की राजदूत बनी है नाक्टर सुमिच सेट पनामा में अमेरिका में तरण जी संदू जापान में सिवी जॉर्च बांगला देश में प्रणाय बर्मा भारत के हाई कमिशनर हैं ग्रीस में रुद्र टंडन, इरान में रुद्र गौरव सरेष्ट और सामोवा में नीता भूशन भारत की राजदूत बनी हैं यहाँ पर बात आई है उस्टेलिया की तो उस्टेलिया की जो कैपिटल है वो है कैनबरा यहाँ की जो समराठ है वो है चाल्स तरतिये गबर्नाज जर्रेल है डैविट हरले और प्रधान मंतरी है एंथनी अलबनीज नेक्स्ट कुशन है आयुश्मान भवा अभियान भारत सरकार की किस मंत्राले की द्वारत सुरू किया गया है तो स्वास्त मंतराले यानि Ministry of Health के द्वारा इसे सुरू किया गया है इसका उद्गाटन किस ने किया है तो इसका उद्गाटन राष्टपती द्रोपती मुर्मूजी के द्वारा किया गया है इस अभियान का उद्गाटन किया है तो देश की हर गाओं और सहर तक पहुँचने वाली स्वास्त सिवाओं की अलिक्तम कबरेश प्रदान करना दोस्तों चलिए अब हम कल के करेंट अफ्यास को रिवाईज करते हैं फिर इसके बाद जनरल नॉलिज के पिटारे को डिसकस करेंगी लास्ट में आपसे कुशन पूछेंगे जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देदा है तो कल का पहला कुशन है संदी बक्षी फिर से किस बैंक के MD और CEO बने है किस राज में कलिगनार, मगलिर, उरीमाई, थोदई ठिटम योजना की शुरुबात की गई है तमिलाडू में विजय बाड़ा रेल्बे स्टेशन किस राज में है जिसे ग्रीन रेल्बे स्टेशन सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ है अन्दप्रदेश में सैफ अंडर सिक्स्टीन चेंपिंशिप दो हजार तेस का किताब किस ने जीता है भारत ने डैनिस ऑस्टिन का निधन हो गया है वह कि सौप्टवेर के सह निर्माता थे MS पाबर पॉइंट पटना विस्विद्याला के वीलर सीनेट हाउस का नाम किसके नाम पर रखाज आएगा जै प्रकास नारायन के नाम पर भारत ब्रिटेन की बारह भी आर्थिक और वित्तिय बारता कहां आवजित हुई है नई दिल्ली में ADR की रिपोर्ट के अंसार सबसे अधिक किस राज़िक के सांसदों पर आपरादिक मामले हैं किरल के एहमदाबाद में किस देश से आए 108 प्रबास्यों को नागरिकता प्रदान की गई है पाकिस्तान इंडोनेसिया मास्टर्स 2023 में पुरुस एकल का किताब किस खिलाडी ने जीता है तो किरंड जोर्ज ने जीता है दोस्तों आज की जनरल नौलिज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे प्रमुक बाधियंद्र और उनके बादक जैसे उस्ताद बिस्मिल्ला खान सेनाईस रिलेटिड हैं हरी प्रसाद चोरसिया बासुरी से पंडित रभी संकर सितार से उस्ताद जाकिर हुस्तेन तबला से पंडित सिवकुमार सर्माज संतूर से उस्ताद असद अली खान बीडा से अमजद अली खान सरोद से टी एच बिनायक क्रम घट्टम से, रमनद वी रागवन मरदंगम से, पंडित राम नारायन सारंगी से, सकूर खान सारंगी से, अली अकबर खान सरोल से, अन्यपूर्णा देवी सुर्बहार बास सितार से, और MS गोपाल कृस्णन वाइलिन से रिलेटिड हैं। दोस्तों कल के करेंट अफ्यस में जो कुश्ण पूछा गया था, उसका आंसर था IC ICI Bank, तो इसका आंसर लगबख सभी लोगों ने IC ICI Bank दिया हुआ है, तो इसी प्रकार से जो कुश्ण पूछा जा रहा है, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूरू बताएगा, नैसकॉ